हेलो दोस्तों नमस्कार, मैं अजय तिवारी अपनी यूट्यूब चैनल एग्जाम तक में आप सभी लोगों का स्वागत करता हूं। दोस्तों मैं आपको तीन विषय से संबंधित सारा कोर्स लेकर आ रहा हूं। इसमें आपका SAMVIDA का हिंदी वर्ग एक और वर्ग दो का रहेगा, दूसरा सामाजिक विज्ञान SAMVIDA रहेगा और तीसरा जो आपकी लैंग्वेज रहेगी इंग्लिश और संस्कृत, इनके ये चार सब्जेक्ट आपके कंप्लीट हो जाएंगे। तो आज मैं आपको हिंदी वर्ग एक और वर्ग दो का पूरा SYLLABUS, किस बुक से क्या-क्या पढ़ना चाहिए आपको, ये सब बताने जा रहा हूँ। दोस्तों जैसा कि आपको मालूम है कि बहुत सारे राइटर ने, बहुत सारे प्रकाशन ने अपनी अलग-अलग बुक निकाली हैं SAMVIDA के लिए, जिसमें आपको सबसे अच्छी लैंग्वेज मिलेगी वो मिलेगी अरिहंत में। तो आप लोगों के पास, बहुत सारे लोगों के पास ये बुक होगी, इसमें अरिहंत की बुक है और इसमें आप देख सकते हो यहाँ पे उच्च माध्यमिक शिक्षक है ना। तो इस बुक में क्या है, आपको बहुत सारी चीज़ें ऐसी मिल जाएंगी जो अन्य बुकों में नहीं है और पूरा SYLLABUS आपका है और इसके अनुसार इसकी जो लैंग्वेज है SYLLABUS की बहुत सिंपल लैंग्वेज में लिखा हुआ है। जैसे कि आपको मालूम है कि आपका जो गद्य आता है, गद्य की सारी विधाएं वगैरह बहुत सारी लिखी हुई हैं इसमें और सारी इंपॉर्टेंट हैं। निबंध, नाटक, कहानी, उपन्यास, एकांकी, यात्रावृत्त, सारे के सारे बहुत कम से कम शब्दों में और अधिक से अधिक बात कहने वाली बात है इसमें। तो इसको अगर आप कंप्लीट कर लेते हो तो आपको बहुत सारे क्वेश्चन आपको मिलने मिलेंगे। और इसके अलावा यदि आपको म-, अ, बहुत सारा नॉलेज पहले से है, आप ऐसी बुक पढ़ चुके हो, तो आपको गद्य के लिए और अधिक ज्ञान लेने के लिए एक बुक आती है यूजीसी नेट की, तो आपने देखी होगी यूजीसी नेट की। यदि आप ऐसी बुक पढ़ चुके हो तो यूजीसी नेट की बुक लीजिए और इसमें आपको बहुत डिटेल में मिलेगा, सारी विधाएं वगैरह जो भी रहेंगी बहुत डिटेल में मिलेंगी। और सबसे पहले आपको अपना SYLLABUS पूरा याद होना चाहिए कि SYLLABUS में क्या-क्या है क्या-क्या नहीं है। तो आप पूरा एक खुद से प्रिंट किया हुआ एक अपना SYLLABUS रखिए। SYLLABUS में क्या-क्या आपको आता है वो सब एक तरफ रखिए और जो जो नहीं आता है उस पर टिक कीजिए। जैसा कि पहले तो अपने माइंड में पूरा SYLLABUS याद होना चाहिए आपको कि क्या है उसमें, सारा वर्ण विचार, शब्द विचार, वाक्य विचार। वाक्य विचार में आपका पूरा SYLLABUS में दिया है, वर्ग एक में वर्ग दो दो में ही है, है ना। वाक्य विचार में आपके सारे वाक्य जो हैं आपके विधिवाचक, निषेधवाचक, आज्ञावाचक, प्रश्नवाचक, विस्मयवाचक, संदेहवाचक, संकेतवाचक, इच्छावाचक, आपका सारे वाक्य इसमें रचना के आधार पर वाक्य भी सरल, संयुक्त, मिश्रित हैं। वाक्यों का रूपांतरण भी दिया है आपके में SYLLABUS में, है ना। तो ये पूरा वाक्य एक तरफ से कर लीजिए। वर्ण विचार पूरा है आपका, शब्दों में पूरा तद्भव तत्सम उपसर्ग प्रत्यय, ये सारे शब्द हैं, विदेशी शब्द, देशज शब्द। और इसके अलावा आपका जो एक अपठित गद्यांश आता है उसमें संक्षेपण वाला टॉपिक है, तो संक्षेपण क्या होता है क्या नहीं, उससे संबंधित जो क्वेश्चन आते हैं, संक्षेपण के गुण कितने होते हैं, संक्षेपण है क्या, ठीक है।
तो ये अच्छे से पढ़ लीजिए। जितनी भी गद्य की विधाएं हैं और जो पद्य है आपका पद्य साहित्य, तो पद्य साहित्य की परिभाषा, पद्य साहित्य का विकास, पद्य साहित्य के जो कालखंड हैं, आदिकाल, भक्तिकाल, रीतिकाल, आधुनिक काल, ये सबको, ये सब सारे कवि किस काल में कौन से कवि हैं, इनकी विशेषताएं क्या है, ये सब आपको अच्छे से पता होना चाहिए। और इसके अलावा जितनी भी आपकी मुख्य विधाएं हैं, छः आपकी मुख्य विधाएं हैं और आठ आपकी गौण विधाएं हैं। मुख्य विधाओं में कौन कौन सी आती हैं? कहानी, नाटक, उपन्यास, एकांकी, यात्रावृत्त। यात्रावृत्त तो आपकी गौण विधा है, इसमें आपका आलोचना आ जाएगी, है ना। कहानी, नाटक, एकांकी और उपन्यास, इसके अलावा आलोचना, ये छः आपकी आती हैं मुख्य विधाएं। और गौण विधाओं में आपकी आठ विधाएं रहेंगी, जिसमें आएगा रेखाचित्र, संस्मरण, जीवनी और आत्मकथा, यात्रा वृत्तांत, पत्र, साक्षात्कार और डायरी। ये आपकी जो आठ विधाएं हैं ये आपकी गौण विधाएं हैं। तो आपको मुख्य विधाओं पर ज़्यादा ध्यान देना है और मुख्य विधाओं में से जो सेकंड वर्ग की हिंदी है, वर्ग दो में आपको सिर्फ तीन विधाएं पढ़ना है, जो नाटक, निबंध और कहानी। लेकिन वर्ग फर्स्ट में आपके छः की छः मुख्य विधाओं पढ़ना है आपको अच्छे से। तो इसके अलावा जो चिन्ह वगैरह होते हैं आपको, है ना, अल्प विराम, अर्ध विराम, पूर्ण विराम, प्रश्नवाचक चिन्ह, विस्मय सूचक चिन्ह, है ना, तो ये सारे चिन्हों के बारे में पढ़ना है कि कौन सा चिन्ह कहाँ पर आता है। इनको चिन्हों के बारे में पढ़ने के अलावा आपको निबंध लेखन, पत्र लेखन, इनके बारे में पढ़ना है कि इनके अंग क्या-क्या होते हैं। निबंध लेखन का सबसे मुख्य अंग कौन सा है, पत्र लेखन का सबसे मुख्य अंग कौन सा है, कितने भाग होते हैं, किस प्रकार लिखा जाता है, या फिर आपका संबोधन क्या है, कौन सा सब संबोधन होता है, अभिनिवेदन कौन सा होता है। तो इस टाइप के क्वेश्चन बनते रहते हैं, तो आपको इनके बारे में सारी नॉलेज होनी चाहिए। इसके अलावा भाषा का विकास कैसे हुआ, हिंदी भाषा का विकास, इनकी कौन-कौन सी उपभाषाएं हैं, हिंदी भाषा की पांच उपभाषाएं कौन-कौन सी हैं, तो आपको मालूम होनी चाहिए सब बारे में। फिर हिंदी भाषा की जो बोलियां हैं, अठारह बोलियां, वो किस उपभाषा से कौन सी बोली निकली। पश्चिमी हिंदी से पांच बोलियां निकली हैं हिंदी की, कौरवी, कन्नौजी, बांगरो, ब्रज, बुंदेली। तो आपको ये पूरी टेबल याद होनी चाहिए कि हिंदी जो भाषा है वो पांच उपभाषाओं का समूह है और पांच उपभाषाओं से हिंदी की अठारह बोलियां निकली हुई हैं। तो पूरा SYLLABUS एक तरफ रखिए। रस, छंद, अलंकार, संधि, समास, ये कौन-कौन से टॉपिक हैं आपके पूरे ग्रामर में दिए हुए हैं। उसमें काव्य में आपका रस, छंद, अलंकार आएंगे, संधि, समास, संधि आपकी वर्णों में आती है, समास आपके शब्दों में आएगी। इसके अलावा आपका शब्द का पूरा जितना भी रहेगा शब्द परिचय, पर्यायवाची, विलोम शब्द, एकार्थक, अनेकार्थक और समानार्थक, विपरीतार्थक, ये चार दिए हैं, जिसमें समानार्थक का मतलब है पर्यायवाची, विपरीतार्थक शब्द का मतलब है विलोम शब्द, है ना। और इसके अलावा अनेक शब्दों के लिए एक शब्द भी है, लोकोक्तियाँ, मुहावरे। लोकोक्तियाँ मुहावरे में अंतर क्या होता है, जो आपकी लोकोक्तियाँ होती हैं वो पूरा वाक्य होती हैं, उनका हम स्वतंत्र प्रयोग कर सकते हैं, लेकिन मुहावरे जो होते हैं वो वाक्यांश होते हैं और मुहावरों का हम स्वतंत्र प्रयोग नहीं कर सकते, उनका प्रयोग किसी वाक्य में जोड़कर किया जाता है।
और जिस वाक्यांश के अंतर अंत, अंत में ना आता है वो मुहावरा कहलाता है। तो मुहावरे वाक्यांश होते हैं जबकि लोकोक्तियाँ वाक्य होते हैं। और इसके अलावा कोई भी नेगेटिव विचार अपने मन में ना लाएं, जैसा कि कंपटीशन बहुत ज़्यादा है या फिर कोई भी ऐसा विचार जो आपको पढ़ने के लिए पढ़ने से मना करता है। जब भी हम किसी नेगेटिव विचार के बारे में सोचते हैं कि ऐसा है कि वैकेंसी बहुत कम है, स्टूडेंट बहुत ज़्यादा हैं, या फिर कोई भी ऐसा विचार जिससे क्या है कि आपको अपने मन में ही ऐसा लगने लगता है कि सिलेक्शन लेना बहुत मुश्किल है, तो फिर आप उतनी मेहनत नहीं कर, करोगे कभी जितनी करने के लिए आवश्यक है। हमेशा उस चीज़ को जिसको आप पाना चाहते हो उसको कम से कम छोटा देखो। आप ये मानो कि SAMVIDA में सिलेक्शन लेना सबसे इजी बात है, वैकेंसी बहुत ज़्यादा है, या फिर ऐसा कह सकते हो आप कि बीएड और डीएड वाले स्टूडेंट बहुत कम हैं। अदर दूसरे कॉम्पिटिशन जितने भी कॉम्पिटिटिव एग्जाम होते हैं दूसरे, उनको देखा जाए तो SAMVIDA में सिलेक्शन लेना वाकई मुश्किल नहीं है, बहुत आसान है। जैसे कि आप बैंक देखोगे, रेलवे देखोगे, एसएससी देखोगे तो इसमें भरमार बहुत सारे फॉर्म डलते हैं, वैकेंसी बहुत कम होती है, फिर भी बहुत सारे फॉर्म डलते हैं। लेकिन इसमें इतना ऐसा नहीं हुआ है, बल्कि फर्स्ट वर्ग में तो बहुत कम कंपटीशन है, सेकंड में थोड़ा सा बड़ा, थर्ड में और बढ़ेगा, है ना। तो आप बिल्कुल आसान तरीके से आप अपनी जॉब को सिलेक्टेड कर सकते हो और इस अच्छी से अच्छी जॉब को ले सकते हो। और SAMVIDA टीचर की जॉब बहुत ही अच्छी जॉब मानी जाती है। वर्ग एक, वर्ग दो, वर्ग तीन, तीनों ही जॉब, तीनों ही वर्ग की जो जॉब है शिक्षक की, बहुत ही अच्छी लेवल की जॉब है। और अगर आप अभी से सात सात आठ आठ घंटे जितना आपका, जितना आप पढ़ सकते हो मन से, हर एक घंटे में दस पंद्रह मिनट का ब्रेक लीजिए, जो पढ़ा है उसको रिवीजन कीजिए, कंटिन्यू नहीं पढ़ना है, सिर्फ दस दस मिनट का गैप लेना है। तो ये सारी बुक ले लीजिए। हम डेली एक एक दो दो टॉपिक कंप्लीट करने की कोशिश करेंगे और कल से डेली आपको एक वीडियो मिलेगा। Thank you for watching video. Thank you.